हलो फ्रेंड्स मैं प्रियंका आपका स्वागत करती हूँ अपने यूटूब चैनल दे कल्चर फूर्ड एंड ट्रेवल में और आज मैं बनाने जा रही हूँ मसालेदर आलो की सबची चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं मसालेदर आलो की सबची मैंने लिया है आलो, ओलिव ओल, मटर, तेश पत्ता, ग्रीन चिली, नमक, ब्लैक पेपर, लॉंग, तंदूरी मसाला, कोरियंडर पॉटर, मसाला फ्राइड, रेड चिली, हल्दी, क्यूमिन अब मैं कुक कर में आलो को डाल दूँगी, आलो बालने के बाद मैं इसे छिल के काट लूँगी मैंने इसमे ओल डाला, अब मैं इसमें तेज पत्तार आलोंगी, लॉंग कुमिन, साबट मुर्चा, कुमिन, एक चम्मच हल्दी, आदा चम्मच और महल्दी डाल भी हूँ आदा चम्मच मिट्चा जरम मसाला कुरियंडर पॉडर 2 चम्मच कुरियंडर पॉडर अब मैं इसमें केंड ग्रीन पीस डालने के बाद अब मैं इसमें उबले हुए आलू के कटे हुए पीसे डालूंगी मैंने आलू के पीसे बड़े बड़े काटे हैं इसके साइज मैंने बड़ा रखा है अब मैंने इसके साइज मैंने इसके साइज आब अबले अब मैं इसमें ब्लैक पेपर डालूंगी और दो चमज सॉल डालूंगी नमक आप अपने स्वाध अनुसार डाल सकते हैं तंदूरी मसाला क्योंकि मैं मसाले दार आलू की सबजी बना रही हूं इसलिए मैं इसमें तंदूरी मसाला भी उपर से डालूंगी सारे मसाले डालने के बाद इसे 15 मिनट के लिए पीडियम रेंज में ढखके रख दे अब एक बार इसे चला लेंगे मसाले दार आलू की सबजी रेडी हो चुकी है अब मैं ऐसे बाउल में पलट लूंगी मसाले दार आलू की सबजी रेडी हो चुकी है देखे कितनी खुपसुराट और डिलीसियस यमी टेस्ट में बनी हुई है अगर आपको मेरे मसाले दार आलू की रेसेपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब बिलो थैंक यू बाबाई अगर आलू की सब्सक्राइब लाइब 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 झाल झाल